हमने तीन कुरुसी कानूनों को वापस लेने का रिपील करने का निर्णे लिया है। हम अपने प्रयासों के बावजूद कुछ किसानों को समझा नहीं पाए। बले ही किसानों का एक वर्ग ही विरोत कर रहा था, लेकिन फिर भी ये हमारे लिए महत्वपूर्ण था। कृषी अर्थसास्त्रियों ने, वैज्याकिनिकों ने, प्रगतिशिल किसानों ने भी उन्हें कृषी कानूनों के महत्वपूर्ण को समझाने का भड़पूर प्रयास भी किया। हम पूरी विनम्रता से, खूले मन से उन्हें समझाते रहें। अनेक माध्यमों से व्यक्तिगत और सामुहिक बाचित भी लगातार होती रही है। हमने किसानों की बातों को, उनके तर्क को समझने में भी कोई कोर कसर बाकी नहीं छोड़ी। कानून के जिन प्रावधानों पर उन्हें एतराज था, सरकार उन्हें बदलने के लिए लिए भी तयार हो गई। दो साल तक हमने इन कानूनों को सस्पन करने का भी प्रस्ताव दिया। इसी दोरां ये विशय माननीय सर्वोचे नयाले के पास भी चला गया। ये सारी बाते देश के सामने हैं। इसलिए मैं इनके अधिक विस्तार में नहीं जाओंगा। साथ क्यों मैं आज देश वास्यों से क्षमा मागते हुए। सच्चे मन से और पवित्र रदे से कहना चाहता हूँ कि शायद हमारी तपस्या में ही कोई कमी रही होगी जिसके कारण दिये के प्रकास जैसा सत्या कुछ किसान भाईयों को हम समझा नहीं पाए। आज गुरु नानक देवजी का पवित्र प्रकाश पर्व है। ये समय किसी को भी दोस्त देने का नहीं है। आज मैं आपको पुरे देश को ये बताने आया हूँ कि हमने तीन कुरुसी कानुनों को वापस लेने का रिपील करने का निरने लिया है। इस महिने के अंत में शुरू होने जा रहे है समसथ 17 में इसी महिने में हम तीन कुरुसी कानुनों को रिपील करने की सम्विधानिक प्रक्रिया को पूरा कर देंगे। साथियों मैं आज अपने सभी अंदोलन रत किसान साथियों से आगर कर रहा हूं। आज गुरु परब का पवित्र दीन है। अब आप अपने अपने घर लोटे, अपने खेत में लोटे, अपने परिवार के बीच लोटे, आईए एक नई शुरूवात करते हैं। अपने उक्ते हूं।